आज हम मनाएंगे मट्टी के हंडी में मुंगदाल पालक इसके लिए हमने एक कप मुंगदाल अच्छे से धो के भीगो लिया था घंटे वर पहले पालक को अच्छे से साफ करके इस तरह से बारिक काट लिया है दाल के उपर अब यह पालक कटावा डाल दे इस पर डाले एक ग्लास पानी पानी थोड़ा और डाल दे आधा ग्लास पानी और डाल दिया है ग्यास पे इससे चड़ा दे इससे गरम होने दे स्वात के नुसार नमक डाले नमक बहुत जादा न डाले वन चोथाई चमच हल्दी पावडर डाले इन सब को मिक्स कर ले पालक को अच्छे से धोग के काट लिया था इसमें उबाल आने दे इसमें आधा ग्लास पानी और डाले करीब दो ग्लास पानी डाल दिया है हमने डाल में उबाल आ रहा है इसमें दो हरी मिर्च गोटीगी डाल दे डाल में उबाल आ चुका है अब ग्यास को धीमियाज पे कर दे ग्यास को धीमियाज पे ही रहने दे और इसे बिल्कुल थोड़ा सा ढख दे इसे पूरा न ढखे ग्यास को बिल्कुल धीमियाज पे रखे और जब तक डाल न सीच जाए तब तक इसे धीमियाज पे रखे बीज बीज में इसे चलाते रहें इसे उबलने दे डाल उबल चुकी है यह देखिए अब इसमें यह थोड़ी दाल घोटनी से घोट दे हलका सा डाल इस तरह से हो गई है अब इसमें तड़का लगाने के लिए हम तयारी कर लेते हैं इसे अब साइड में रख दे तड़का के लिए दो चमज घी गरम करने चड़ा दिया है घी गरम हो चुका है अब इसमें यह आधा चमज जीरा डाले जीरा का कलर चेंज हो चुका है इसमें दो टीस्पून लशन कटा हुआ डाल दे लशन को बारिक बारी काट लिया है हमने लशन का कलर चेंज होने दे चमच हींग डाले गैस को बन कर दिया है अब इसमें यह लाल मिर्ज और पानी डाले तड़का रेडी हो चुका है तड़के को डाल के ओपर डाले डाल में तड़का लग चुका है अब इसे हलके हातों से मिक्स कर दे इसे ढख के छोड़ दे हंडी अभी बहुत गरम है इसे ढख के इसी में छोड़ दे हंडी वाली पालक डाल रेडी है इसे गर्मा गरम रोटियों के साथ सर्फ करें इसे सर्फ करने से पहले इसमें नीम्बू का रस्ट डाल दे नीम्बू डालने से इसका टीस और भी अच्छा आएगा ये खाने में बहुत ही स्वाधिस्ट लगती है सेहत के लिए भी बहुत अच्छी है